नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं क्रैंड धर्मा सनमार्क जोतिस में हल्दी का सम्बंद ब्रहस्पती ग्रहसे है और ब्रहस्पती को देव गुरु माना जाता है कई बार कुंडली में ब्रहस्पती के कमजोर होने से जीवन में बहुत सारी समस्याएं आ जाए तो जीवन में धन की कमी नहीं होती सुख की कमी नहीं होती गुरुवार का दिन भगवान स्री हरी विश्णु की अराध्ना का दिन है अगर उनकी किपड़ा मिल जाए तो बैक्ति को जीवन में सभी प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं और जिन पर स्री हरी का हाथ होता है जिनके सर पर ऐसे लोगों को जीवन में कभी कोई तकलीफ आही नहीं सकता आज हम आपको गुरुवार के दिन करने वाले छोटे-छोटे आसान से प्रियोग बताएंगे जो आपके जीवन के तमाम परिसानियों से आपको बाहर निकालेगा तो चलिए सुरुवात करते हैं देखिए सबसे पहली बात तो गुरुवार के दिन घर में पोशा नहीं लगाना चाहिए ये तो आपको पता है लेकिन अगर आप बहुत जरूरी है बहुत गंदा है घर अब आपको घर धुलवाना है क्या करेंगे एक चुटकी हल्दी पानी में डाल दीजेगा तो दोस्त कम हो जाता है कम हो जाता है याद रखिए मिटता नहीं है कम हो जाता है इमर्जंसी हो तब और गुरुवार के दिन जब आप असनान विगरा करके पूजा पाठ करने की तेयारी करें तब भगवान स्री हरी के पूजा के थाल में हल्दी जरूर रखिएगा संख जरूर बजाना चाहिए एक तो मालक्षमी की किर्पा बरस्ती है दूसरा नकात्मक उर्जा दूर भाग जाती है तो इस दिन बहुत सारे चोटे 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 परयोग होते हैं घर के मुखे दरवाजे पर अगर गुरूवार के दिन जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर छिर्काओ किया जाए तो नकात्मक उर्जा दूर होती है और घर में सकात्मक उर्जा का वास होता है जब आप भगवान सुरी को जल अर्पित करेंगे तो जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर ही अर्पित कीजिएगा अगर आप ओ विवाहित हैं और ऐसे आप जल अर्पित करते हैं तो सिग्र विवाह के योग बनते हैं और अगर आप विवाहित हैं तो आपके बैबाहित जीवन में खुशिया आती हैं वैसे तो गुरुवार के दिन पीपल के पेड़ में भी पूजा की जाती है और केले के बिश्की भी पूजा की जाती है अगर आप ब्रिस्पतिवार का कथा सुनती हैं, ब्रत रखती हैं तो ये सबसे अच्छा होता है, सर्वोत्तम है लेकिन आज हम आपको कुछ खास प्रियोग बताएंगे जोतिस कहता है कि गुरुबार के दिन तुलसी के पेड़ में अगर आप जल अर्पित करते हैं तो जल में दो-चार बुंद, कच्चा दूद, एक चुटकी, अक्छत और थोरी सी मीठी वस्तू डाल कर अर्पित करें तो घर में सुक सम्रिद्धी आती है, धन बढ़ता है, लक्षमी प्रसन होती है और जब आप ज़ाडू लगाती हैं, तो आप एक दो दाने जीरा डाल कर फिर ज़ाडू से बाहर कर बाहर कर दें, तो इससे बरकत बढ़ जाती है अगर आप घर से गुरुवार के दिन जरूरी काम से बाहर निकल रहे हैं, तो फिर आप पीला रुमाल रखले पास में, या फिर हल्दी का थोरा सा कलाई में आप हल्दी लगा लें, तो आपके कारे बन जाते हैं, कारियों में सफलता मिलती है गुरुवार के दिन छोटे छोटे प्रियोग जरूर करें ताकि आपका भागे साथ देने लगे अगर आपका भागे एकदम से साथ नहीं दे रहा तब ओम ब्रिंग ब्रहस्पते नमह ओम ब्रिंग ब्रहस्पते नमह तो गुरुवार के दिन चुकि तुलसी जी का विशेस महतो बढ़ जाता है और तुलसी को विश्णु प्रिया भी कहा जाता है अगर भगवान स्री हरी के चर्णों में गुरुवार के दिन से शुरू करके नियमित रूप से दो तुलसी के पत्ते अरफित करें तो आपके जी पीले रंग की मिठाई खाकर निकलिए आपके रिस्ते तै हो जाएंगे अगर गुरुबार के दिन आप एक लाल कपड़े में कौड़ी पांच कौड़ी थोड़े से गुलाब की पंखुरी और एक सिक्का चांदी का हो तो अच्छी बात नहीं तो एक रुपया का कोयन ले ली अब एक खास उपया देखे गुरुबार के दिन चुकि भगवान स्री हरी को पीला रंग पसंद है तो इनको पीले रंग के पुस्प और अगर आप केवड़े का इत्र अर्पित करें तो जीवन में खुजाली आती है वैसे तो आप केवड़े के इत्र नहीं भी अर्पित क कर सकते हैं तो कम से कम मा लक्षमी को आप गुलाब का इत्र अर्पित करें और जो आपकी उंगली पर लगा रह गया आप उसको अपनी नाभी पर लगा ले आपका भाग्योदे होता है जीवन में खुजियां बरसती है भगवान स्री हरी को पीला रंग पसंद है इसलिए उ भोग लगाने से रिस्तों में मिठास बढ़ेगी पर पीला केला खायेगा मत गुरुबार के दिन केला खायेगा तो रिस्तों में दूरियां आ जाएगी बैबाहिक जीवन में टेंसन बढ़ेगा अगर आप लोगों के बीच नहीं बनती जगड़े लड़ाई होते हैं तो क घर में नकात्मक उड़जा भी नहीं आती और आपके जीवन की मुस्किने भी समाप्त हो जाती है यह जो हल्दी का स्वस्तिक आप बनाएंगे घर के मुख्य दरवाजे के बाहर की तरफ से बनाईएगा ताकि यह स्वस्तिक आपके जीवन में आ रही परिसानी को सोंख ले हटा दे अपने घर के मुख्य दरवाजे के चारों तरफ हल्दी से अगर रेखा खीच दे तो ऐसा करने से आपके घर परिवार में खुजियां आती हैं किसी का टोना टोटका किया कराया नहीं असर करता और पोछे के पानी में अगर पोछा लगाना जरूरी हो तो एक बार जरूर डाल दीजेगा अगर आपका गुरू गरबढ़ है पेट की समस्या है मोटापे की समस्या है तब हल्दी और चना दाल का दान आप पास के मंदिर में कर दें तो ऐसा करने से आपका गुरू जो गरबढ़ फल दे रहा है वो ठीक हो जाता है नहाने के पानी में अगर एक चुटकी हल्दी डाल कर आप अपने घर के छोटे बच्चों को नहलाए या जो कुमारे कन्याएं हैं वो लोग नहाएं तो उनका सिग्र विभा का योग बनता है और नजर दोस उतर जाता है नहीं लगता यानि वो लोग स्वस्थ और मस्त रहते हैं और भाग्योदे भ सुख बढ़ जाता है साथ तरह का वर्दान देते हैं देव गुरू अब गुरुवार के दिन अगर आपका गुरुगरह कमजोर है बिटिया की साधी नहीं हो पा रही तब मुंतर की चीजें होती है तब आप दाहिने हाथ में केले की पेड़ की जर बांध ले पीले धागे में या आप चाहें तो हल्दी की गांट भी आप पीले धागे में बांध कर धारन कर सकते हैं और गुरुवार के दिन कुछ खास परियोग किये जाते हैं जो जीवन की मुस्किलों से आपको बाहर निकालता है एक खास बात है देखिए आपके घर में तुलसी का पौधा है तुलसी के पौधे की मिठी में ही दुरुवा घास आप संबब हो तो लगा दे अगर पहले से है तो अच्छी बात क्योंकि दुरुवा घास आपका भागे के बंद किस्मत के दर्वाजे को खोलता है और अगर आपके महापर है दुरुवा घास तो ये दुरुवा घास आपका राहू भी बेहतर होगा जीवन के कस्ट कम होंगे तो हल्दी के बिसेस प्रयोग होते हैं अगर बुरे सपने आते हैं तो तकीये के नीचे गुरुवार के दिन हल्दी रख दें और उसी पे सोएं वैसे गुरुवार के दिन बिसेस प्रयोगों में एक खास काम जरू वो तो डाल दीजेगा और अगले दिन पानी को पौधे में डाल देना है वैसे तो ये क्रिया रोज करना है लेकिन अगर दिन के अनुसार आप रंग के पुस्प डाल के रखे पानी या प्लेन वाटर भी रख सकते हैं तो नकारतमक चीजों को भी सोकता है और आपके जीवन म आकस्मिक जो बाधाएं हैं दुरगटनाएं हैं वो सभी चीजें समाप्त हो जाती है तो हल्दी के वैसे तो बहुत सारे प्रियोग हैं लेकिन कुछ खास प्रियोग हर गुरुवार किया जाए तो हर मुस्किलों से बाहर निकलने में आसानी होती है आपके घर में छोटे ब लेकिन अगर लड़किया हल्दी का उप्टन लगाती है कच्ची हल्दी का घिसकर तो उनके चेहरे पर गलो भी आता है और उनका गुरु बेहतर होता है सिग्र विवा के योग बनते हैं अगर अपने पूजा अस्थान पर या धन अस्थान पर छोटी सी डिबी में हल्दी म देखाआई को चल लगाए और फिर अपने मात्ये पर लगाए और फिर घर से निकले निर्भगन रूप से आपके सभी कार्य पूरे हो जाएं गुरु बार के दिन जब आप पूजा करते हैं तो पूजा करने के समय दीपक जलाते होंगे अब इस दीपक में अगर आप एक चावल का दाना हल्दी से कलर करके उस दीपक की बाती के साथ रख देते हैं और फिर दीपक जलाते हैं तो जीवन की बहुत सारी मुश्कले दूर होती है धन की समझ से परिसान नहीं करें तो हम आपसे विदा लेते हैं हर हर महादेव धन्यवाद